Hello friends, welcome and welcome back to you all on my YouTube channel. So department of higher education Chandigarh ने अपनी डेट्स तो एक्सटेंड कर दी हैं, बट उसके बाद जो इन स्टूडेंट्स ने अपना एडमिशन फॉर्म कंप्लीट कर लिया उनको कन्फ्यूज़न है कि भैया Merit list कहाँ से चेक करेंगे। सो, आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों को यही बताऊंगा कि आप लोगों ने Merit list कैसे चेक करनी है। So if you are new in on my YouTube channel, so आप लोग चैनल पर जाइए, विजिट कीजिए, चैनल को स्क्रॉल कीजिए। आप लोगों को department of higher education Chandigarh और Panjab University Chandigarh से रिलेटेड हर एक वीडियो, हर एक इन्फॉर्मेटिव वीडियो, admission रिलेटेड काफ़ी सारे अपडेट्स आप लोगों को हमारे चैनल पर मिलेंगे। सो जाइए उन्हें देखिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दीजिएगा। सो, बात करते हैं पहले तो लास्ट डेट्स की, तो 28 जून 2023 लास्ट डेट है अब, और इसके बाद हम आप लोगों को बताएंगे कि आपने Merit list कैसे चेक करनी है। 28 जून तक आप लोग जो है वो अपना एडमिशन फॉर्म कंप्लीट कर दोगे। अगर आप लोगों को एडमिशन फॉर्म भरना है तो यहाँ से ई प्रवेश पर जाकर के आप लोग जो है वो एडमिशन फॉर्म कंप्लीट करोगे अपना। यहाँ से आप लोगों ने फॉर्म भरना है, स्टेप बाय स्टेप फॉर्म कैसे भरना है वो वीडियो हमारे चैनल पर अपलोडेड है। Cut-off की वीडियोस भी हमारे चैनल पर अवेलेबल है और इसके अलावा काफ़ी सारी और इन्फॉर्मेटिव वीडियोस हमारे चैनल पर आप लोगों को मिल जाएंगी। और अब मैं आप लोगों को बता रहा हूँ कि आपने Merit list कैसे चेक करनी है। Merit list आपकी department of higher education Chandigarh की वेबसाइट पर भी शो होती है और रिस्पेक्टिव कॉलेज की वेबसाइट पर भी। Department of higher education Chandigarh की जहां आप लोगों को ये न्यू का साइन दिख रहा है प्रोस्पेक्टस पर, इसके साथ में इसके राइट हैंड साइड में या इसके लेफ्ट हैंड साइड में आप लोगों को मिल जाएगी आपकी Merit list का ऑप्शन। यहाँ पर मेरिट का ऑप्शन होगा और इसी तरीके से न्यू का ऑप्शन आएगा और उस पर जब आप लोग क्लिक करोगे तो उस पर आपको आगे, जैसे आप यहाँ पर कॉलेजेस पर क्लिक करते हो, अगर आप यहाँ पर DHE की वेबसाइट पर ई प्रवेश पर क्लिक करते हो तो आप लोगों को जैसे वहाँ पर कॉलेजेस के ऑप्शन आते हैं, प्रोस्पेक्टस के ऑप्शन आते हैं, प्रोस्पेक्टस पर ऑप्शन आते हैं, जैसे यहाँ पर जॉइंट प्रोस्पेक्टस और कॉलेज वाइज प्रोस्पेक्टस जो आप लोगों को अभी शो कर रहा है। इसी तरीके से आप लोगों को जो है सेंट्रलाइज कोर्सेज और नॉन सेंट्रलाइज कोर्सेज का आएगा। जब आप इन पर क्लिक करोगे तो आप लोगों के कोर्सेज ओपन होंगे, आप कोर्स पर सिलेक्ट करोगे और उसमें अपना नाम देखोगे। ये चीज़ें आप लोगों को कैसे चेक करनी है वो मैं आपको आने वाली वीडियोज़ में बता दूंगा। इसके अलावा इसके अलावा मैं आपको बता देता हूँ कि कॉलेज की वेबसाइट से आप लोगों को कैसे चेक करना है। सो, यहाँ पर हम ओपन कर लेते हैं जो गोस्वामी गणेश दत्त सनातन धर्मा कॉलेज है इसकी ऑफिशियल वेबसाइट को। इसकी ऑफिशियल वेबसाइट पर जब हम गए सो यहाँ पर इन्होंने अपनी काफ़ी सारी चीज़ें दे रखी हैं और यहाँ पर जो ये अनाउंसमेंट अनाउंसमेंट्स वाला सेक्शन है या इम्पोर्टेंट लिंक्स वाला सेक्शन है, इन दोनों में से एक जगह आप लोगों का जो है वो जो न्यू Merit list है वो आ जाएंगी। यहाँ से आप लोग चेक करोगे और नोटिस फीस के नोटिस फीस कैसे बनी वो सारी details भी यहीं पर आप लोगों को शो करेगा। सो होपफुली स्टूडेंट्स की आप लोगों को अब पता चल गया है कि आप लोगों को Merit list कैसे चेक करनी है। अगर पता चल गया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, बिकॉज काफ़ी मेहनत लगती है आप लोगों की इस तरीके की वीडियो बनाने के लिए और काफ़ी टाइम इन्वेस्ट होता है मेरा भी। सो आप लोग भी चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिएगा। और हाँ, फर्स्ट डे ऑफ कॉलेज पर आप लोगों को कैसा बिहेव करना है उससे रिलेटेड वीडियो हम चैनल पर अपलोड कर रहे हैं, तो वो वीडियो भी ज़रूर देखिएगा। Thank you and thank you so much for watching.